यूचूबर अर्मान मलिक पिछले कुछ समय से अपनी दो शादियों को लेकर सुर्ख्यों में है अर्मान मलिक की दो पत्निया है पायल मलिक और कृतिका मलिक जो एक ही घर में बड़े प्यार से रहती है तीन नन्हे बच्चों का एक महिने के अंदर स्वागत करने पर पूरा मलिक परिवार खुशियों में जूम रहा है अर्मान मलिक की पहली पत्नी पायल ने जुड़वां बच्चों को जन्म दिया जिसमें बेटे का नाम अयान बेटी का नाम तूबा रखा है वहीं अर्मान की दूसरी पत्नी कृतिका के बेटे का नाम जैद रखा गया है जहां एक तरफ पूरा परिवार अपने नन्हे बच्चों के आने का जश्ण मना रहा है माता पिता खुशी से अपना प्यार बरसा रहे है वहीं दूसरी तरफ लोग बच्चों के नाम के कारण उन्हें ट्रोल कर रहे है तूबा और जैद के नाम पर यूच्यूबर को सूशल मीडिया पर कावी घरी खोची सुननी पड़ी थी ट्रोलर्स का कहना था कि जब अर्मान और उनकी दोनों पत्निया हिंदू है तो उन्होंने अपने बच्चों के नाम मुस्लिम धर्म के हिसाब से क्यों रखे वहीं कई फैन्स मलिक फैमिली से तूबा और जैद का नाम बदलने की रिक्वेस्ट कर रहे थे ऐसे मैं अर्मान मलिक के यूट्यूब चैनल पर हाली में एक वीडियो पोस्ट किया गया जिसमें अर्मान मलिक के दूसरी पत्नी कृतिका ट्रोलर्स की जमकर क्लास लगा रही है कृतिका का कहना है कि अर्मान को वह नाम पसंद थे इसलिए बच्चों के ये नाम रखे गए इसका किसी धर्म से कोई लेना देना नहीं है कृतिका ने ट्रोलर्स को जवाब देते हुए कहा कि सारे नाम बहुत अच्छे होते हैं चाहे हिंदू नाम हो, चाहे मुसलिम नाम हो, चाहे सिख नाम हो, चाहे कृष्ण नाम हो, चीकू के पापा को जो नाम पसंद आये थे, वो नाम रखे हैं, क्योंकि इसके पीछे उनका एक अलग विचार है, पर फैंस की दिमांड को देखते हुए, फाइनली अर्मान मलिक ने अपने बच्चों के नाम बदल कर हिंदू नाम रख दिये हैं, पाइल मलिक ने लेटेस ब्लॉग में बच्चों के नाम बदलने की जानकारी दी है, पाइल ने अपने लेटेस ब्लॉग में खुलासा किया, क्यों ने अपनी प्यारी बेची तूबा और फितिका के बेचे ज उन्होंने बच्चों का नाम कर दिया है पाइल कहती है कि जयद का नाम पृत्फफी करते हैं ज्यानि हम ँख 11 और जायद को प्रित्वी के नाम से बुलाए जाएगा.